साथियों, Libre Office में हम आपको सिखा रहे हैं इंसर्ट टैब के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने टेबल के बारे में बताया था, इतना ही बता पाए थे क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंदी हो गया था, बहुत सारे ऑप्शन रह गए थे जो कि इस वीडियो में हम कवर करने की कोशिश करेंगे, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो चलिए इंसर्ट को आगे बढ़ाते हैं। टेबल हमने क्लियर कर लिया था, टेबल को हम डिलीट कर देते हैं। वापस से टेबल ऑप्शन में जाके हम कर देते हैं डिलीट टेबल को, ठीक है। इसको भी हम डिलीट कर देते हैं, कम्प्लीटली डिलीट कर देंगे। इसके बाद आ जाता है इंसर्ट के अंदर हम देखेंगे हमने चार्ट इंसर्ट करना है, कोई ग्राफिकल डिज़ाइन तैयार करना है तो हम चार्ट ले सकते हैं। और Libre Office के अंदर हम चार्ट लेंगे यहाँ से इंसर्ट के अंदर। अब चार्ट का किस तरह का डिज़ाइन करना है, कैसा चार्ट लेना है, यानी कि हमने चार्ट टाइप क्या चाहिए, तो हम चार्ट के ऊपर यहाँ पे जाएंगे और डबल क्लिक यूज़ करेंगे तो चार्ट सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम चार्ट का जैसा मर्जी डिज़ाइन ले सकते हैं। उसके लिए हम यहीं पे राइट क्लिक यूज़ कर सकते हैं। राइट क्लिक यूज़ करके चले जाएंगे चार्ट टाइप के अंदर। यहाँ से हमको चार्ट कॉलम में चाहिए या फिर हमको बार चार्ट चाहिए, पाई चार्ट या फिर एरिया, लाइन चार्ट, जैसा चार्ट का डिज़ाइन हम लेना चाहें वो चार्ट यहाँ से ले सकते हैं। फिलहाल मैं कॉलम चार्ट रखता हूँ और ओके कर देते हैं। अब हमने यहाँ पे इसके डाटा के अंदर कुछ एडजस्टमेंट करना है, हमने नाम चेंज करने हैं या डाटा कम ज़्यादा डालना है, तब हम यहीं पे फिर से राइट क्लिक यूज़ करेंगे और चले जाएंगे हम डाटा टेबल के अंदर। इधर क्लिक करेंगे तो जो डाटा है चार्ट का वो यहाँ पे शो करेगा और यहाँ से हम डाटा चेंज कर सकते हैं, इनके नाम चेंज कर सकते हैं। मैं नाम करता हूँ जैन, इसके बाद इसका करता हूँ फैब, ठीक है। यहाँ पे आते हैं मार्च, यहाँ पे आते हैं अप्रैल, राइट। इस प्रकार से हमने डाटा का नाम चेंज कर दिया, इसको क्लोज कर देंगे। देखो यहाँ पे जैन फैब मार्च हो गया। इनका कलर चेंज कर सकते हैं हम कॉलम्स का। हम यहाँ पे जिस भी बार का कलर चेंज करना है उस बार के ऊपर यहाँ पे राइट क्लिक यूज़ करेंगे और चले जाएंगे फॉर्मेट सीरीज़ पे, ठीक है। फॉर्मेट सीरीज़ के अंदर आपको यहाँ पे मिलेगा एरिया। एरिया के अंदर आपने आना है और यहाँ पे जो भी कलर आपने चेंज करना है, मैंने लेना है मान लीजिए येलो कलर लेना है और इसको ओके कर देंगे तो जिस कॉलम को हमने सेलेक्ट किया था उसी कॉलम्स का कलर येलो हो जाएगा। ग्रेडियंट फिल करना है, चार्ट का अलाइनमेंट सेट करना है, उस सभी के लिए एक बार बाहर क्लिक करते हैं। फिर से हम चार्ट पे आ गए और यहाँ पे चार्ट के ऑब्जेक्ट खुले हुए हैं। ऑब्जेक्ट के अंदर से हम चार्ट का बॉर्डर कैसा लगाना चाह रहे हैं, देखो हम यहाँ से बॉर्डर ले सकते हैं, है ना। सिंपली ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये बताना है कि क्या ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा यदि आपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड सीखा हुआ है तो। और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को पूरा सीखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पे मैंने कंप्लीट सीरीज़ बनाई हुई है MS Word की, बिल्कुल बिगिनर से और लास्ट तक। एरिया हमने किस प्रकार का लेना है, हमने जो एरिया है वो कलरफुल चाहिए, ग्रेडियंट फिल चाहिए, हैशिंग में चाहिए या फिर बिट मैप में चाहिए। हम ग्रेडियंट फिल कर देंगे तो ग्रेडियंट फिल हो जाएगा, या फिर हमने बॉर्डर कलर अलग से लेना है, बॉर्डर कलर ले सकते हैं यहाँ पे, जिस भी मर्जी का कलर लेना हो।
चार्ट की पोजीशन तय कर सकते हैं। हम यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ से इसको अगर हमने नन कर दिया तो बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा। उसके बाद हमने इसको पैरेलल करना है या फिर हमने ऑप्टिमल करना है, जहाँ पे क्लिक करेंगे वहाँ पे इसकी पोजीशन सेट होगी चार्ट की। फ़िलहाल हम इसको नन पे रखते हैं। चार्ट के अलाइनमेंट हमने लेफ्ट से अलाइन रखना है, सेंटर से करना है, राइट से करना है, है ना। इस प्रकार से हम चार्ट को अलाइन कर सकते हैं जहाँ से करना चाहें। ये चार्ट की पोजीशन और चार्ट के अलाइनमेंट ये टेक्स्ट के हिसाब से सही एडजस्ट बैठेंगे। हम कोई टेक्स्ट ले लेते हैं, साथ में मैं यहाँ पे कुछ टेक्स्ट टाइप कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने टेक्स्ट ले लिया है काफ़ी सारा और चार्ट का साइज़ भी थोड़ा सा कम कर लेते हैं। अब देखो मैं इसको एडजस्ट करूँगा, चार्ट के ऊपर रहेंगे और हम ऑब्जेक्ट के अंदर जा कर के इसको हम पैरेलल करते हैं तो देखो पैरेलल पे पोजीशन या फिर हमारा ऑप्टिमल पे पोजीशन या फिर हमारे राइट पे पोजीशन, इस प्रकार से ये टेक्स्ट के ऊपर नज़र आएगा और इसी प्रकार अलाइनमेंट भी इसका टेक्स्ट के ऊपर ही नज़र आएगा, ठीक है। वैसे आपको शायद नज़र नहीं आ रहा होगा, है ना। तो इसको बाय डिफ़ॉल्ट ही रखते हैं ये। साथ में हमने कोई इमेज ले रखी है कोई या टेक्स्ट भी है, उस उसके अनुसार हमने इसको ब्रिंग टू फ्रंट रखना है या फिर बैकवर्ड में रखना है, हम उस हिसाब से इसकी पोजीशन तय कर सकेंगे। तो इस प्रकार से हम चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं और उसकी सेटिंग कर सकते हैं। और हम चार्ट को अलग अलग टाइप से डिज़ाइन करना और उसको डिफाइन करना, हमने उसमें एडिट काउंटर करना या टेक्स्ट टैप करना, ये सारा हम एक स्पेशल चार्ट के वीडियो में बताएंगे, वरना इंसर्ट नहीं समझा पाएंगे कंप्लीट। फिर से हम वापस इंसर्ट में जाते हैं। अब नेक्स्ट आता है इंसर्ट के अंदर ओले ऑब्जेक्ट। जो यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आ रहे हैं, इनके अलावा कुछ और ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे कोई अदर फाइल इंसर्ट करानी है या फिर हमने कोई इमेज, कोई ड्राइंग बनानी है, इस प्रकार के कुछ ऑब्जेक्ट हैं वो ओले ऑब्जेक्ट के अंदर आपको मिलेंगे। यहाँ पे जाएंगे तो देखो जिस प्रकार माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में है था ऑब्जेक्ट के नाम से, यहाँ पे आ रहा है ओले ऑब्जेक्ट के नाम से। कोई स्क्रीनशॉट है, Libre Office का स्क्रीनशॉट इंसर्ट कराना है हमने, या फिर Libre Office 7.2 की ड्राइंग यहाँ पे ओपन करनी है, कोई फॉर्मूला इंसर्ट कराना है, या फिर चार्ट का ऑप्शन देखो यहाँ भी है, हमको चार्ट चाहिए, Libre Office का चार्ट बना के रखा है वो इंसर्ट कराना है, लिब्रे प्रेजेंटेशन को हमने इंसर्ट कराना है, तो हम वो सब कर सकते हैं। मान लीजिए हम ड्राइंग अलग से करेंगे, ड्राइंग अलग से दिया हुआ है Libre Office के अंदर, पूरा ड्राइंग सीखेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको ओके करके ड्राइंग पे, तो देखो यहाँ पे आपके पास एक ड्राइंग का अलग से ऑप्शन खुल के आ जाएगा, एक अलग से विंडो खुल के आ जाएगा, आप यहाँ पे ड्राइंग कर सकते हैं। टूल्स यहाँ पे दिए गए हैं, सभी लाइंस हैं, रेक्टेंगल्स हैं, पेन, पेंसिल, इरेजर, सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। हम यहाँ पे यूँ ड्राइंग कर सकते हैं। जो ड्राइंग कर रहे हैं उसका थंबनेल भी यहाँ पे, अगर चाहे थंबनेल्स को शो करना शो कर सकते हैं, हाइड करना चाहे हाइड कर सकते हैं, पूरा पेज नज़र आ जाएगा। और एस्केप की प्रेस करेंगे, देन ड्राइंग की विंडो क्लोज हो जाएगी और जो ड्राइंग हमने ड्रॉ करी थी वो यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगी, राइट। इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ। इसके बाद इंसर्ट में नेक्स्ट ऑप्शन आता है इमेज के लिए। इमेज इंसर्ट करानी हमने, तो इमेज हमने गैलरी से इमेज लेनी है या मीडिया से लेनी है। गैलरी से इसकी बाय डिफ़ॉल्ट गैलरी के अंदर बहुत सारी इमेज आपको मिलेंगी। यहाँ पे देखिए या फिर आप बी पी एन एम में देखना चाहते हैं, बुलेट्स में देखना चाहते हैं, डायग्राम्स के देखना चाहते हैं, तो बहुत सी इमेज आप यहाँ पे इंसर्ट करा सकते हैं। ये Libre Office की अलग से गैलरी है, यदि गैलरी से नहीं ले रहे हैं तो मीडिया से ले सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास कोई भी मीडिया फाइल नहीं थी इस फोल्डर के अंदर, सिर्फ पिक्चर है, जेपीजी पिक्चर थी, मीडिया फाइल इसके अंदर मिल सकती है। मीडिया फाइल कहाँ पे, वीडियोस में यहाँ पे देखते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखो ये मीडिया फाइल, हम ये इंसर्ट करा सकते हैं। या फिर कोई पिक्चर ही चाहिए तो हम अपने सिस्टम से जहाँ भी पिक्चर रखी होंगी हम वो पिक्चर ले सकते हैं। देखो बहुत सारी पिक्चर मेरे पास रखी हुई है, है ना। तो इसको कैंसिल करता हूँ मैं। अब बुक मार्क्स लगाते हैं कि मान लीजिए हमारे पास 20, 30, 40, 50, 100 पेज हैं और हम कंटिन्यू उसको पढ़ रहे हैं, और हमने मान लीजिए कहीं पे आके मैं इसको कॉपी करता हूँ और एक नया पेज और बना लेता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे करता हूँ मैं कंट्रोल एंटर, और ये मान लीजिए 20वां पेज है, मैं यहाँ पे पढ़ रहा हूँ इस जगह पे, और मैं चाहूँ कि जब भी मैं डॉक्यूमेंट्स ओपन करूँ तो मेरे को यूँ ये पोजीशन ढूंढनी ना पड़े, तो उसके लिए बुक मार्क ऐड कर लेते हैं ना। मैंने बिल्कुल डिफाइनली आपको बारीकी से समझाया हुआ है। तो बुक मार्क ऐड करने के लिए Libre Office के अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट में, और इंसर्ट में हमारे पास है बुक मार्क्स। इस बुक मार्क का हम नाम दे सकते हैं, जो भी नाम देना चाहें। मैं करता हूँ ए ए और इसको कर देंगे हम इंसर्ट। तो यहाँ पे एक बुक मार्क लग गया इस पोजीशन पे जहाँ पे हमारा कर्सर है, ठीक है। अब जब भी हम जहाँ भी हैं, हम किसी भी पेज में किसी भी जगह पे हैं और हम बुक मार्क पे उस पोजीशन पे पहुँचना चाहें एक ही झटके में, तो फिर से हम बुक मार्क पे जाएंगे और देखो ए ए बुक मार्क हमारा ये रहा है ना, और यहाँ पे क्लिक करके करेंगे गो टू, क्लोज कर देंगे तो देखो हमारी कर्सर पोजीशन वहीं मिलेगी आपको। किसी वर्ड का या किसी करेक्टर का लिंक बना सकते हैं किसी फाइल से या अपने इसी डॉक्यूमेंट्स में किसी पैलेस पे, उसके लिए हम हाइपर लिंक का यूज़ कर सकते हैं। ये लिंक का, और एक मैं आपको ये क्रॉस रेफरेंस का, ये मैं आपको इकट्ठा करवाऊंगा क्योंकि पहले बहुत से ऑप्शन मैं आपको क्लियर करवा देता हूँ। जब सारे ऑप्शन क्लियर हो जाएंगे तब ये समझाने में थोड़ा सा अच्छा लगेगा, क्योंकि क्रॉस रेफरेंस बहुत ही काम का फंक्शन है। इसके अंदर सबसे पहले तो हमको रेफरेंस सीखना होगा, हेडलाइन सीखनी होगी, नंबर और पैराग्राफ सीखने होंगे, बुक मार्क्स हमने सीख लिए, फुट नोट और एंड नोट भी सीखने होंगे, ठीक है ना, तब क्रॉस रेफरेंस करवाएंगे। और यदि क्रॉस रेफरेंस को आपने पहले सीखना है तो आप MS Word का वीडियो हमारा ज़रूर देखें, जिसके अंदर हमने क्रॉस रेफरेंस के बारे में फुल्ली बताया हुआ है। और जिसने MS Word सीखा है उसके लिए Libre Office मुश्किल नहीं है, सिर्फ इंट्रोडक्शन करवाना ज़रूरी है कि कहाँ पे क्या ऑप्शन है, कहाँ से हम इसकी सेटिंग करेंगे ना। इसी प्रकार अलग से कोई टेक्स्ट बॉक्स हमने लेना है तो हम यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स ले सकते हैं और एक टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे हम टेक्स्ट लिखेंगे तो ये अलग से टेक्स्ट बॉक्स हो जाएगा, इसको रिसाइज कर लेंगे किसी भी टाइप का। और इसका एडजस्टमेंट हम इसको कहाँ पे रखना चाहते हैं, जैसे रखना चाहें वैसे रख सकते हैं। हमने ब्रिंग टू फ्रंट या सेंड टू बैक के हिसाब से रखना है, या फिर हमको इसको एडजस्ट करना है टेक्स्ट पे, तो जैसे हमने अभी आपको चार्ट को एडजस्ट करके बताया था, उसी प्रकार हम इसको अलाइन कर सकते हैं, इसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने टेक्स्ट के ऊपर, है ना। सेम टू सेम यही मेथड इमेजेस के ऊपर लागू होगा, यही मेथड क्लिप आर्ट्स के ऊपर लागू होगा, राइट। तो इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, फिर से इंसर्ट में चलते हैं। एक आपको ध्यान होगा, आपने देखा होगा वर्ड आर्ट, है ना, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में था वर्ड आर्ट। यहाँ पे वर्ड आर्ट के नाम से नहीं मिलेगा आपको, यहाँ पे मिलेगा इंसर्ट फॉन्ट वर्क। हमने फॉन्ट वर्क इंसर्ट करना है, फॉन्ट पे काम करना है, तो आप ऊपर इंसर्ट मेनू में देखोगे ये दिख रहा है यहाँ पे इंसर्ट फॉन्ट वर्क, यहाँ पे जाएंगे तो और हमने किस प्रकार के फॉन्ट पे वर्क करना है वही फॉन्ट यहाँ पे उठाएंगे। आप ओके करते हैं, आ गया हमारा फॉन्ट। हम इसमें फॉन्ट में एडिट कर सकते हैं और हमारे एडिटेड फॉन्ट को हम रिसाइज करना, इसको एडजस्ट करना, इसको अलाइन करना, जैसा मैंने अभी बताया आपको कि हम इमेज को, चार्ट को जिस प्रकार से अलाइन करते हैं उसी प्रकार से हम इसको भी अलाइन कर पाएंगे। फिलहाल मैं इसको डिलीट करता हूँ, आगे चलता हूँ। एक ऑप्शन और बता देता हूँ इंसर्ट के अंदर अभी एक और बचा होगा, यहाँ पे ये वाला, ये पूरा ग्रुप है हमारा ड्राइंग ग्रुप। यहाँ से हम कोई भी शेप इंसर्ट करा सकते हैं। हमने कोई सर्कल लेना है, बड़ी आसानी से यहाँ पे सर्कल बना सकते हैं। रेक्टेंगल बनाना है तब भी हम इंसर्ट में जाएंगे और एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। इनका कलर हम चेंज करना चाहें फिल कलर चेंज कर सकते हैं, फिल कलर चेंज कर लिया। अब इसका ऑर्डर पैलेस, इसको हमने इस सर्कल के पीछे भेजना है तो वही इसको सेलेक्ट रखेंगे, ब्रिंग टू फ्रंट या साइन टू बैक का ऑप्शन चुनेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे ये काम करेंगे, या फिर हमने इसके ऊपर रखना है या इसके बैक में हमने इतना दिखाना है, तब हम यहाँ पे इसको कर देंगे सेंड टू बैक का ऑप्शन, ये इसके बैक में चला जाएगा। तो इस प्रकार से ड्राइंग करना Libre Office में ज़्यादा आसान होता है। तो इंसर्ट में इतने ही ऑप्शन थे। इसी प्रकार जितने भी हमारे पास मेनू है सभी के ऑप्शन में आपको क्लियर करवाने के बाद पहले ये पता चल जाए कि कौन से मेनू में कौन सा ऑप्शन है, उसके बाद हम इससे संबंधित यानी कि Libre Office से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, जितनी भी इनकी शॉर्टकट्स हैं, वो सारी करवाएंगे ताकि ट्रिपल सी एग्जाम या कहीं भी आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना आए, राइट। आशा है वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।